नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में। आज ना मेरी मम्मी ने बनाया है जन्माष्टमी के लिए, कृष्ण भगवान के लिए ये बढ़िया सा झूला, और वो भी ये वाले बॉक्स की मदद से। हमारे घर पर ये बॉक्स था तो मम्मी ने कहा ये बॉक्स मैं लेती हूँ, इसके ऊपर वाले पार्ट को इस तरह से निकाल लेती हूँ। और उसके बाद उन्होंने ना दो इस तरह से कपड़े लिए जिसका कॉम्बिनेशन काफ़ी बढ़िया था। मम्मी ने ब्लू और वाइट कलर रखा है, तो सबसे पहले ब्लू कलर का जो कपड़ा है वो पूरे बॉक्स पर आपको अच्छे से लगा लेना है स्टेपलर की मदद से, देखिए इस तरह से। और जो अंदर का एक्स्ट्रा का कपड़ा है ना वो आपको काट लेना है, निकाल लेना उसे। उसके बाद ना मम्मी ने ना एक और बड़ा सा बॉक्स लिया और ये वाला जो बॉक्स है ना इसकी साइज़ के ना इस तरह से शीटें निकाल दी। और ऐसे ही तकरीबन मम्मी ने ना छः से सात शीट निकाली और उसके बाद ये सारी शीट को ये बॉक्स के अंदर ही डाल देना है ताकि ये जो बॉक्स है ना वो हैवी हो जाए, मतलब ये झूला थोड़ा सा उठाने में अच्छा लगे। और उसके बाद मम्मी ने ले लिया ये थर्मोकॉल, उसको भी इसकी साइज़ का कट करके इसके अंदर डाल दिया। उसके बाद हम ले लिया है ग्लू गन, और यहाँ पर ये जो वाइट कलर का कपड़ा है सबसे पहले ये जो बॉक्स का नीचे वाला पार्ट है उस पर मम्मी ने ग्लू गन की मदद से इस तरह से लगा लिया अच्छे से फिनिशिंग देते हुए। और जो बचा हुआ वाइट कपड़ा था ना उसको है ना ये जो ऊपर वाली एक्स्ट्रा की शीट थी ना उस पर आपको लगाना है। पर इसमें एक ट्रिक बताई मम्मी ने, देखो ये कॉर्नर्स को इस तरह से काट लेना ताकि ये शीट पर अच्छे से हो जाए। और इसको ये जो कपड़ा है ना शीट पर हमने ग्लू गन की मदद से ही चिपकाया है, देखिए इस तरह से। अब मम्मी बना रहे थे और मैं वीडियो शूट कर रही थी। अब ये बॉक्स को मम्मी ने कहा कि थोड़ा सा मैं डेकोरेट कर देती, तो अलग-अलग तरह की ना हमारे पास लेसेस पड़ी थी, आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन लेते उस हिसाब से कर देना। हमने यहाँ पर ना देख सकते हैं तीन तरह की लेसेस लगाई है और आप देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इस तरह से लेसेस लगा लेनी है। और उसके बाद ना अब झूला बनाने के लिए एक मोटा सा डंडा आपको लेना है, उसमें से डंडियाँ इस तरह से निकाल लेनी है तीन, दो को इस तरह से साइड में रखना है और इस तरह से अंदर डाल देना है एक्स्ट्रा का निकाल कर, और ऊपर ना खिल्ली की मदद से इस तरह से आपको कर देना है ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अब ये जो डंडा है ऐसा नहीं अच्छा लग रहा है झूले का, तो इस पर भी मम्मी ने ना दो तरह की लेसेस लगा ली, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये लगाने से पहले ना हमने ग्लू गन भी लगा ली थी ताकि अच्छे से लेस चिपक जाए। अब ये जो थोड़ा बचा हुआ वाइट कपड़ा था ना इसे हमने एक टोकरी में लगा लिया और सुई धागे की मदद से ना मम्मी ने इस तरह से सील लिया। उसके बाद हमारे पास दो तरह के चार्ट पेपर पड़े थे, एक ब्लू और एक वाइट, तो उसे हमने इस तरह से काट लिया और उसके बाद देखिए इस तरह से इसकी कटिंग कर ली। ऐसे हमने तकरीबन पाँच से छः टुकड़े निकाल लिए और एक दूसरे के ऊपर इस तरह से मम्मी रखते गए और उसके बाद इसे स्टेपलर लगा लिया ताकि ये टुकड़े अलग ना हों। ग्लू गन लगाने के बाद इसे टोकरी पर इस तरह से चिपका दिया। इस पर हम laddu gopal को बिठाएंगे। अब झूला है तो थोड़ा तो डेकोरेशन बनता है ना, तो मम्मी ने और भी एक्स्ट्रा लेसेस लगा ली। उसके बाद ये जो टोकरी है ना इस पर आपको साइड से होल कर लेने ताकि झूले के जो डोरी है वो जो धागा है वो अच्छे से इसके अंदर चला जाए और बस झूला आपको इस तरह से बांध लेना है। उसके बाद एक्स्ट्रा डेकोरेशन में हमने क्या किया, ये जो मोर पंख आते हैं ना, उसे इस तरह से टेप की मदद से चिपका लिया और एक बड़े से मोर पंख को नीचे की तरफ। उसके बाद हमने ले लिया सूखा घास और इसे इस तरह से मम्मी ने टुकड़ों में काट लिया और घास में ने कुछ ऐसे आते हैं, अब इसको क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है। इसको हमने ये डंडी पर लगाया झूले की और घास को इस तरह से रख दिया। अब है ना एक हांडी ले ली और इसके अंदर ना ये कॉटन डाल दी। इससे क्या इफेक्ट आ जाएगा मक्खन का, हांडी में जो मक्खन होता है मटकी में वो। और झूले की डोरी के लिए हमने ये माला का इस्तेमाल कर लिया और ये हमारे laddu Gopal को रख दिया। बनकर तैयार है जन्माष्टमी के लिए बढ़िया सा झूला। कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताना। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.